हेलो my dear friends, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो Lanka premier league T twenty की मैच है KW VS CS की, जिसकी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम से हम देखने वाले हैं, जिसको मैं अभी हाईलाइट करके आपको दिखा रहा हूँ कौन सी वो मैच है। ये वो मैच है दोस्तों जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं। इस पर हमें क्लिक कर लेनी है। अगर आपने यहाँ पर टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम से यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक करके आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको ले सकते हैं, किस किस को नहीं लेना है आपको, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो मिल सके। तो दोस्तों चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा। पहली टीम में यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कीपिंग में आ, कुल मिला के दो तीन ऑप्शन है हमारे पास, पर सबसे बेस्ट ऑप्शन अभी फ़िलहाल मैं चूज़ करने वाला हूँ वो है डी चांदीमल। जी हाँ दोस्तों, डी चांदीमल को मैंने इस टीम में ले लिया है, उसके अलावा किसी कीपर को नहीं लिया। बैटिंग पर चलते बैटिंग के सेक्शन में मैंने एंजेलो मैथ्यूज को लिया है, जो ये आपको निन्यानवे पॉइंट्स दिख रहे हैं दोस्तों। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ पिछले ही मैच में दिए हैं ये पॉइंट्स, यानी पिछले मैच में उन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। सी एस लंका को लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं। टॉम बैंटन को लिया है दोस्तों, हालांकि थोड़े फॉर्म उनका अच्छा नहीं चल रहा है, फिर भी ये शुरुआत में आते हैं और दो चार शॉट अगर इनके लग जाते हैं तो ये फॉर्म में आने में ज़्यादा देर नहीं लगाएंगे और काफ़ी खतरनाक बैटिंग कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको तो शामिल कर ही लिया है। साथ ही साथ अगर ऑलराउंडर सेक्शन पर चलते हैं तो यहाँ पे मैंने सबसे ज़्यादा प्लेयर्स को यहाँ पे लिया है, डी डिसिल्वा को लिया है, के मेंडिस को लिया है। जैसे कि आप थो देखिए मैंने सभी बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर लिए। एस प्रसन्ना को भी लिया है और चौथे जो है यहाँ पे देख सकते हैं ए प्रियांजन को भी लिया है। तो इस तरह से चारों के चारों काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है दोस्तों। चारों ने अब तक काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है और काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग की है, तो इसीलिए मैंने इन चारों को इस टीम में शामिल कर लिया। इस टीम को बॉलिंग के सेक्शन पर चलते हैं तो बॉलिंग में मैंने तीन गेंदबाज लिए, वो भी काफ़ी अच्छा है। डी चमीरा को लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एस अहमद को लिया है, देख सकते हैं। और तीसरे जो गेंदबाज है वो भी खतरनाक गेंदबाज है, सी कोलम्बोज को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीनों गेंदबाजों ने अब तक काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया। आप तीनों के साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे बना सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जैसे कि बेस्ट टीम है दोस्तों हमारी, तो इस टीम को एक कैप्टन भी और वाइस कैप्टन भी बेस्ट होने चाहिए। लेकिन जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे एस प्रसन्ना को कैप्टन किया है और के मेंडिस को वाइस कैप्टन किया है। दोनों के दोनों काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है और काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और अच्छे खासे परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो ज़रूर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहे तो किसी और को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ पर मैं ज़रूर सजेस्ट करूँगा इस टीम के लिए आप चांदीमल को कप्तान बनाइएगा और एंजेलो मैथ्यूज को वाइस कैप्टन बनाएगा इस टीम के लिए, क्योंकि ये ये दोनों कैप्टन और वाइस कैप्टन किसी और टीम के लिए बना सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि ये टीम ग्रैंड लीग के लिए और ग्रैंड लीग में जिनको लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया उनको कैप्टन और वाइस कैप्टन मत बनाइएगा दोस्तों क्योंकि वो सभी के पास रहेंगे, सभी को पॉइंट देने वाले, लेकिन हम कुछ हटके करेंगे तो हमें ज़्यादा पॉइंट मिल सकते हैं, हम उन इसकी उनकी वजह से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर हो सकती है। इसीलिए मैं सलाह दूंगा, अभी फ़िलहाल मैंने तो ज़रूर कर लिया है एस प्रसन्ना को कैप्टन, के मेंडिस को वाइस कैप्टन, आगे मैं ज़रूर आपको चेंज करके दिखाऊंगा एंड में। तो दोस्तों जैसे कि आप टीम प्रीव्यू मैं करा रहा हूँ, आपको देख सकते हैं यहाँ पे चांदीमल को ले लिया है मैंने कीपिंग में, वैसे ही एंजेलो मैथ्यूज को लिया है, सी असलंका को लिया है, टॉम बैंटन को लिया है। इसके बाद मेरे पास चार बेस्ट ऑलराउंडर्स है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एस प्रसन्ना को लिया है, ए प्रियांजन को लिया है, डी डी सिल्वा को लिया है, के मेंडिस को लिया है। इसी तरह से चार ऑलराउंडर के पास मेरे पास चार तीन जो गेंदबाज है वो भी काफ़ी बढ़िया है, डी चमीरा को लिया है, सी कोलम्बेज को लिया है और एस अहमद को लिया है। तो इस तरह से काफ़ी खतरनाक और ज़बरदस्त टीम बनी है दोस्तों। और ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, किसी स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर, मत कीजिएगा, इसको वेस्ट मत कीजिएगा यूज़ करके। अ, देख सकते हैं दोस्तों, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए नहीं यूज़ करनी है। तो इस टीम को अभी देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाया मैंने, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एस प्रसन्ना को कैप्टन और के मेंडिस को वाइस कैप्टन बनाया मैंने। दोनों की दोनों काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, दोनों की दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है और दोनों की दोनों काफ़ी अच्छी गेंदबाजी और बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। और इसीलिए मैंने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया क्योंकि ये डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में। तो चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि हम दूसरी टीम पे आ चुके हैं, यहाँ पे कीपिंग में मैंने एक एक्स्ट्रा ऑप्शन चूज़ कर लिया है, टीम मॉर्स को यहाँ पे ले लिया है डी चांदीमल के साथ। जी हाँ दोस्तों, टीम मॉर्स ने दो ही मैचेस में 48 पॉइंट दिए दोस्तों, एक मैच में 38 पॉइंट दिए थे, एक मैच में 10 पॉइंट दिए हैं, इसलिए मैंने अभी फ़िलहाल इनको भी ले लिया है ताकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें फ़ायदा हो, इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको शामिल कर लिया है क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है। चार बैट्समैन मैंने इसके बाद लिए हैं, एंजेलो मैथ्यूज को रखा है, सी असलंका को भी रखा है, उसके बाद ए शहजाद को लिया है, पिछले टीम में नहीं ले पाए थे, ए परेरा को लिया है, इनको भी पिछले टीम में हम नहीं ले पाए थे, तो इन, इन दोनों को अभी इस टीम में मैंने शामिल कर लिया है। काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो मेरे पास अब इस बार दो ही ऑलराउंडर है क्योंकि मैंने दो कीपर लिए और चार बैट्समैन लिए, तो मेरे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं, ऑलराउंडर के लिए। उसमें से मैंने के मेंडिस को एक चूज़ कर लिया है और जहाँ पे देख सकते हैं एन विमुखी विमुक्ति को इस टीम में शामिल किया है। पिछले टीम में इनको भी शामिल नहीं कर पाए थे और अच्छा खासा इन्होंने भी परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। अगले सेक्शन पे चलते हैं जो गेंदबाजी का है, तो इसमें भी हमने अच्छे खासे गेंदबाज वापस लिए दोस्तों, हालांकि थोड़े चेंजेस है। रवि रामपॉल को हमने अब पिछले टीम में नहीं लिया था, एस अहमद को लिया है फिर से। रवि रामपॉल रवि रामपॉल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, इनको भी हमने ले लिया है। और तीसरे नवीन उल हक भी काफ़ी बढ़िया खेल के आए थे अबू धाबी टी टेन, और वही फॉर्म उन्होंने यहाँ पे भी रखा है वैसे ही, तो इनको भी हमने इस टीम में शामिल कर लिया। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को भी कंटिन्यू पर क्लिक करके देख सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने चांदीमल को कैप्टन बनाया, असलंका को वाइस कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, चांदीमल काफ़ी बढ़िया फॉर्म में लग रहे हैं दोस्तों, और करीब करीब हर मैच में उन्होंने अच्छे खासे पॉइंट दिए, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। और सी असलंका को भी काफ़ी बढ़िया फॉर्म में, तो इनको भी वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पर डी चांदीमल और टी मॉर्स इस तरह से दो कीपर को इस टीम में शामिल कर लिया। उसके बाद मेरे पास चार बल्लेबाज है, शिरजाद को लिया है, ए परेरा को लिया है, पिछले दोनों टीमों पिछले टीम में इनको नहीं ले पाए थे, इसे असलंका और मैथ्यूज को वापस लिया है। इसके बाद मेरे पास जो ऑप्शन है ऑलराउंडर्स में वो दो ही बचे थे, तो वहाँ पे भी मैंने यहाँ पे आ, के मेंडिस को लिया है और एन विमुक्ति को लिया है। तो इस तरह से दो ऑलराउंडर हमने लिए और इसमें से भी एक ऑलराउंडर को हम पिछले टीम में नहीं ले पाए थे, इसलिए टीम में इस टीम में हमने उनको ले लिया। रवि रामपाल को भी हमने पिछले टीम में नहीं लिया था, नवीन उल हक को भी शायद नहीं लिया था, इनको दोनों को हमने इस टीम में शामिल कर लिया है और एस अहमद फिर से इस टीम में ले लिया। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। ज़रूर मैं सजेस्ट करूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए आप यूज़ कर सकते थे, दोनों के लिए बेस्ट टीम है दोस्तों, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी अच्छी टीम है, बन टीम बन चुकी है, तो ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करते हैं तो चांदीमल को मैंने यहाँ पे आ, कैप्टन बनाया दोस्तों, क्योंकि एक अच्छे कीपर भी है और अच्छी खासी बैटिंग भी कर रहे हैं, तो ज़रूर इनके बैटिंग का फॉर्म का फ़ायदा हमें उठाना है और इनको वाइस कैप्टन या कैप्टन बना के हमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे, क्योंकि कीपिंग में भी एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे दोस्तों, कैचिंग, स्टंपिंग या रन आउट के। तो वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो सी असलंका को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं। इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो तीसरी टीम थोड़ी रिस्की ज़रूर है, लेकिन काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों। डी चांदीमल तो लिए ही है, भानुका को इस टीम में मैंने शामिल कर लिया है, उस अभी तक दोनों टीमों में इनको नहीं ले पाए थे, लेकिन ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। एक टीम में आप कम से कम ज़रूर इनको ले सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो तीन बैट्समैन को लिया है, मैथ्यूज को लिया है, सी एस लंका को लिया है और आखिर में लिया है मैंने यहाँ पे निशांका को। जी हाँ दोस्तों, निशांका भी अच्छे खासे प्लेयर है, हालांकि परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन इक्का दुक्का मैचेस में कहाँ परफॉर्मेंस समझ में आता है दोस्तों, तो इनको हमने इस टीम में शामिल कर लिया है। ज़रूर अगर आप चाहें तो सी एस लंका की जगह पे, जैसे कि मैं आप दिखा आपको दिखा देता हूँ, सी एस लंका की जगह पे आप किसी और को भी ले सकते हैं, जैसे परेरा को भी ले सकते हैं, ए परेरा को, शिरजाद को भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी सी एस लंका के साथ ही जाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, सी एस लंका को मैंने इस टीम में चुन लिया। बैट ऑलराउंडर की बात करें तो ऑलराउंडर में मैंने पिछले दोनों टीमों में रवि बोपारा को नहीं लिया था और काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है दोस्तों रवि बोपारा भी। हालांकि मुझे पता नहीं इन्होंने देखते, माफ़ कीजिएगा एक मिनट, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा डिस्टर्बेंस आ गया था। रवि बोपारा ने दो मैचेस में सत्तावन पॉइंट दिए दोस्तों, एक मैच में चौवन पॉइंट दिए और एक मैच में तीन या चार पॉइंट ऐसे कुछ तो भी दिया है दोस्तों। तो ये भी अच्छे खासे फॉर्म में और अबू धाबी टी टेन में उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, उनके साथ काफ़ी खिलवाड़ किया गया था उनकी पोजीशन के साथ, तो इसीलिए उनका परफॉर्मेंस ऊपर नीचे रहा था, उनको एक जगह पे नहीं स्थिर होने दिया था इसी वजह से। लेकिन ये अच्छे खासे प्लेयर के मेंडिस को भी इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करते हैं तो गेंदबाजी में डी चमीरा को पहली टीम में लिया था, दूसरी टीम में नहीं लिया था, इस टीम में वापस ले लिया है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फर्नांडो को लिया है मैंने, इनको भी थोड़ा रिस्की है लेना, लेकिन एक टीम में तो हम ज़रूर ले सकते ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और अगर हम इन्हें ना ले नहीं लेते हैं तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है। हम ग्रैंड लीग भी हमें जीतना मुश्किल हो जाएगा और या फिर स्मॉल लीग में भी अर्निंग नहीं होगी। तो इसी वजह से इनको मैंने एक टीम में ले लिया है। उसके बाद सी कोल एस कोलम्बेज को इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी काफ़ी खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं और अच्छी खासी विकेटें निकाल रहे हैं, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो हम देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कैप्टन बनाया है एंजेलो मैथ्यूज को। जैसे कि मैंने आपको बताया, इन्होंने जो निन्यानवे पॉइंट दिए एक ही मैच में, जो पिछली मैच हुई थी इनकी उसी में उन्होंने दे दिए, तो काफ़ी खतरनाक फॉर्म में लग रहे हैं दोस्तों। शायद उनको जिद है कि अपने हम फिर से उनको उन, अपनी इंटरनेशनल टीम में जाना है, तो शायद इसकी वजह से काफ़ी खतरनाक मूड में लग रहे हैं, तो इसको इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर बात करें वाइस कैप्टन की, तो डी चमीरा को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, अब तक कहीं भी इनको कुछ भी नहीं बनाया था, तो ये भी अच्छे खासा ऑप्शन है दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए ज़रूर, इस, इसीलिए मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास दो कीपर है, डी चांदीमल तो है ही दोस्तों, इसके बाद एम भानुका को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तीन बल्लेबाज है, एंजेलो मैथ्यूज, सी असलंका और पी निशांका को इस टीम में शामिल कर लिया है। इसके बाद रवि बोपारा, एस प्रसन्ना, के मेंडिस को लिया है दोस्तों।
इसके बाद यहाँ पे तीन गेंदबाज है, D Chameera, F B Fernando और एस कोलम्बेज। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या क्या चेंज किया है। भानुका को इसी टीम में लिया है, उसके बाद निशांका को इसी टीम में लिया है, उसके बाद मुझे रवि बोपारा को भी इस टीम में लिया है और आखिर।